हाई फ्रेंड्स हाव यू आज हम सीखेंगे यूवी का स्टेंटिक ग्राफ बनाना और अन्नोन सॉलुशन का कंसेंटरेशन फाइंड आप दिखेंगे यहां पर पहले से टेबल प्रपेर है स्टॉक सोलेशन कंसेंटरेशन जो मेरे एक्स्पेस्मेंट्स में मैंने लिया है 2.5 ग्राम पर लीटर अब हमको क्या क्या चाहिए यहां पर अब हम इसके देट यूबनेम स्टालेंगे सबसे पहले ब्लैंक देन ट्यूब 1 ट्यूब 2 अब मैं इसमें ऑटो फेल का ऑप्शिन का यूज करूंगा दोनों सेल को सलेक्ट करेंगे च्योब वन एं ट्यूब 2 को फिर स्मॉल ब्लैक डॉट पर क्लिक करेंगे और इसको ड्रैक करेंगे जहां तक हमको चाहिए अब हमें चाहिए यहां पर अन्नोन 1 अन्नोन 2 शरी अन्नोन 2 अब हम डालेंगे सेंपल वाल्यूव जीरो एमल वन टू त्री फोर फाइव सिक्स सेवन एटूब इसको सब्सक्राइब करने के लिए इसको हम ड्रैक करेंगे अब कंसेंट्रेशन के लिए में आपर फार्मला लगाना होगा इससे पहले में स्टॉक सॉलिशन को नेम दूँगा राइट क्लिक डिफाइन नेम आप देखें कि इसने एक आटोमेटिकल नेम लिया है जो की नियर्भाइ से वह पिक कर लेता है तो आप चाहिए तो से चेंज कर सकते हैं मैं से चेंज कर रहा हूं कंसेंट्रेशन सी ओ एंजी देन ओके अब हमारी सेल जिसमें में फॉर्मुला लगाना है इस पर क्लिक करेंगे एकुल सेंपल वाल्यूम पर क्लिक करेंगे डिवाइड़ पर मेकप वाल्यूम एंटिप्लाइं कंसेंट्रेशन इंटर अब यहां पर अगें आटोफिल का अब हम डालेंगे यहां पर OD वैल्यूस तो ब्लैंक में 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 रिवेली रिडिंग्स जीरो चूब 1 0.32 चूब 2.66 चूब 3.95 चूब 4 1.21 चूब 5 1.65 चूब 6 1.92 चूब 7 2.32 चूब 2.64 3.2 चूब 3.62 अब हम इन दोनों को सेलेक्ट करेंगे कंसेंट्रेशन वर्सेस वोडी इंसर्ट स्कैटर स्कैटर विद्ट स्मूथ लाइंस और मार्कर्स इसको फोड़ा साइड जस्ट करेंगे इसको जूम कर लेते हैं ओडी को डिलिट इन इसको टाइटल को चेंज कर लेते हैं ओडी वर्सेस चंसेंट्रेशन अब में एक्सेसर यक्सेस के टाइटल डालेंगे एक्सेस्ट इन हो जंट टाइटल ब्लों एक्सेस्ट तो इस इस मैं ओडी हो नहीं दिस इस मैं संट्रेशन इस इस मैं ओडी ओड़ा कर लेते हैं है ओके दोनों का थोड़ा सा फोंट साइस बड़ा कर लेते हैं कि लागा है ओके नौ इसके अंदर यहां पर हमारी रीडिंग्स 2.5 तक है कंसेंट्रेशन इसमें 3 तक वाले रिखा रहा है तो मैं इसको 2.5 मैक्जिमम इसका सेट करूंगा एक्सिस होरिजंटल एक्सिस मोर में मैक्जिमम वैल्यूस को मैं फिक्स कर देंगे 2.5 एंड ओके अब मुझे यहां पे चाहिए इसका थोड़ा बढ़ा करते हैं ग्रेट लाइन्स होरिजंटल वर्टिकल्स मेजर लाइन्स को अब इसे हमें स्ट्रेट लाइन में फिट करन आए तो इसके लिएम यूज करेंगे ट्रेट लाइन देन मोर ट्रेट लाइन ऑप्षिंस आप लीनियर डारेक्ली यूज कर सकते हैं मुझे यहाप एक एक्वेशन भी चूज करनी है तो मैं इसमें मोर ट्रेट लाइन्स ऑप्षिन को चूज करूंगा मोर लीनियर पर चेक किया डिस्प्ले एक्वेशन्स ऑन चार्ट एंड आर स्क्वेर वैल्यू अन दा चार्ट ओके यहाप आप देखेंगे कि जो स्ट्रेट लाइन बनी है ब्लाइक कलर की यह उसकी एक एक्वेशन आ गई है प्लस इसका आर स्क्वेर की वैल्यूस आ गई ह कि आर स्क्वेर से डिफाइन होता है कि आपका जो स्ट्रेट लाइन है वो ग्राफ से कितना एक्वेटवी मैंच कर रहा है तो वन मीन्स परफेटली मैच के लिए होता है पॉंइंट्याइन परेशन आपका ग्राफ लाइन से मैच कर रहे हैंWest अब हम देखेंगे कि अनुन यहां पर में टाइप करता है इसके लिए हम लोग यहां पर फार्मला यूज करेंगे इक्वल स्लोप जैसे में स्लोप करूंगा तो मुझे पूच रहा है यहां पर इसके लिए मुझे सेलेक्ट करके ड्रैक करना होता है देन कॉमा एंड नौन वैल्यूस ऑफ एक्स ब्रैकेट क्लोस एंड इंटर वाब देखेंगे कि जो एक्वेशन में हमारा एक्स के पहले वैल्यूस 7.4185 तो वह हमारी यहां पर स्लोप वैल्यू आ गई है यहां पर आप देखेंगे कि इंटरसेक्ट की वैल्यू यहां पर आ रही है माइनस 0.09 तो इसका मेनिंग होता है कि यह एक्स पे माइनस में मिन्स 0 एक्स एक्स के नीची की तरफ को इंटरस गाइनुन कंसेट्ड करेंगे आनants भगिसक्ट पर उपिर प्याशन आप इक्स का करेंग के इंटरस एंटरसे हमारी इंटरसेप्त की वैल्यू ऑग zij अब हमें unknown values के लिए concentration find out करना है तो उसके लिए हमारे पास दो चीज़ें होती है एक od और od की help से हम लोग find out करेंगे concentration तो od values मेरी case में od value है 2.53 और second od value और इसको में drag कर लेता हूँ हमारा जो फार्मुला होता है वह होता है y equal to mx plus c x के respect में हम जब equation solve करेंगे तो हमारी equation हो जाएगी y minus c divided by m हमें यही फार्मुला यूज करना है हमारे unknown values के लिए एक खुल bracket start y की value जो कि हमारी od की values होगी minus c जो intercept से आएगा हम यहाँ पर intercept को फिर से evaluate करेंगे ताकि इसमें programming में आने वाली errors को हम लोग समझ सकें तो d1 minus intercept फिर known values of y और known values of x आप भी इसको practice कीजिए तो आपको इसको यूज करने में आसानी होगी bracket close then slope m अगें वैल्यूस ओफ वाई कॉमा वैल्यूस ओफ एक्स रेकेट क्लोस इंटर यह जो हमारी वैल्यू हाई है यह 2.53 पर हमारा कंसेंट्रेशन आया अन्वन का अब यह हमारा ओडी वैल्यू इन दोनों वैल्यूस की बीच में लाई करेगा अब हम सेम इसी फर्मुले को ड्रैक करेंगे नीचे तो आप देखेंगे यहां पर जो य के और एक्स की वैल्यूस थी वो एक-एक स्टेप डाउन आवे तो आप शिप्ट कर देंगे इसको दोनों में हमको यहीं करना है तो यह हमारी वैल्यूस वापस से जैसी हमको चाहिए थी आप इसकी मुझे जरूरत नहीं डेलेट कर देता हूं और यह हमारा रिजर्ट तयार कोई भी हल्प के लिए कमेंट कीजिए पसंद आया तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए थैंक यू